हेलो एवरीवन, मैं राहुल गौतम आपका स्वागत करता हूं आपके अपने favourite YouTube channel Magnet Brains पर। आप जानते हैं यहां पे आपको मिलती है निःशुल्क शिक्षा, complete free education, quality content और क्वालिटी एजुकेशन के साथ। तो सारे वीडियोस मेरे लगे हुए हैं, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्लेलिस्ट के माध्यम से जाके चेक कर लीजिएगा। और आज मैं आप लोगों के लेके आया हूं issue of debentures as collateral securities. हम Debentures को नॉर्मली इशू नहीं कर रहे, अब अब सिर्फ उनको Collateral Security के रूप में इशू कर रहे हैं। तो सर Collateral Security क्या होता है, बात समझिए बहुत ध्यान से। आप मैं बैंक में गए और बैंक से आपने क्या खरीदी, एक मशीन खरीद ली आपने और उसके लिए आपने बैंक से ले लिया लोन। तो 10 लाख रुपए की मशीन खरीदी थी, 8 लाख रुपए का बैंक से लोन लिया था। तो बैंक ने बोला कि देखो ये जो एसेट जो आपने खरीदी ना, वो तो मैं उसको गिरवी रख ही लूंगा, उसके अगेंस्ट चार्ज क्रिएट कर लूंगा, तो वो हो गई प्राइमरी सिक्योरिटीज। लेकिन समय के साथ इस एसेट की वैल्यू कम हो जाएगी। अगर आपने पैसे नहीं दिए, मेरे पैसे डूब गए, तो मेरे लिए कोई और सिक्योरिटी बताओ, और कोई ऑप्शन बताओ। तो हम उसको बोलते हैं कि एक काम करो, ये रखो हमारे Debentures, अगर हम आपका पैसा नहीं दे पाए तो आप क्या करना, इन Debentures को रिडीम कर लेना। ठीक बात है जी। तो अब Debentures को हमने इशू किया एज अ Collateral Security, मतलब कि अभी तक Debentures पे कोई लायबिलिटी नहीं है जब तक हम उसका डिफॉल्ट ना करें, जब तक हम उसको डिफॉल्ट ना करें। तो Debentures जब Collateral Security के रूप में इशू करते हैं तो दो ऑप्शंस होते हैं आपके पास। पहला ऑप्शन बोलता है कि कोई भी जनरल एंट्री रिकॉर्ड मत करो, सिर्फ बैलेंस शीट में उसका डिस्क्लोजर कर देना। दूसरा ऑप्शन बोलता है कि आप जनरल एंट्री पास कर लीजिए, डिबेंचर सस्पेंस अकाउंट को डेबिट कर लीजिए, डिबेंचर अकाउंट को क्रेडिट कर लीजिए। अगेन डिस्क्लोजर में इसको डिस्क्लोज कर दिया जाएगा बैलेंस शीट के, राइट। तो चलिए इनको समझते हैं जरा क्वेश्चन के माध्यम से। तो हमारे पास आता है पहला क्वेश्चन आज का, X limited took loan of rupees three lakh. 3 lakh रुपए का लोन लिया इन्होंने, कहां से लिया है sir? 3 lakh rupees loan from IDBI bank. चलो, the company issued 4009% debentures of 100 each. 4 lakh रुपए की डिबेंचर सिक्योरिटी दे दी इन्होंने 3 लाख के बदले में, as a collateral security for the same. So how this item will be shown in the balance sheet of the company. तो अगेन मैं आपको बताता हूं दो तरीके। क्या एक ऑप्शन होता है कि जिसमें हम फर्स्ट ऑप्शन में हम कोई भी एंट्री पास नहीं कर रहे, no entry would be passed. और सेकंड ऑप्शन क्या होगा जिसमें हम एंट्री पास करते हैं। तो एंट्री पास क्या करते हैं sir, debenture suspense account debit, entry लिख देता हूं सीधा मैं, debenture suspense account debit, account debit to कितने परसेंट है, 9% Debentures, to 9% Debentures account. तो अब मुझे क्या करना है, डिस्क्लोजर बनाना है। तो डिस्क्लोजर के लिए दो तरीके के, एक डिस्क्लोजर बनेगा नो एंट्री और सेकंड में बनेगा जहां पे हम एंट्री पास कर रहे हैं। तो डिस्क्लोजर के लिए आपको बनाना पड़ेगा क्या, बैलेंस शीट, और बैलेंस शीट के साथ बनाना पड़ेगा नोट्स टू अकाउंट। तो मैं बना देता हूं यहां पे जल्दी से आपके लिए एक बैलेंस शीट का फॉर्मेट बना देता हूं।
और ये हो गया आपका नोट्स टू अकाउंट्स, जिसमें हम बनाएंगे लोन का नोट्स टू अकाउंट्स, राइट। इसकी फॉर्मेटिंग कर लीजिए थोड़ा सा आप, यहाँ पे नोट नंबर और अमाउंट आ जाएगा, फर्स्ट लाइन ऊपर आ जाएगी और इसके बाद इधर भी एक लाइन आएगी सर, एंड सर इधर भी कुछ तो भी आएगा, क्या आएगा, अमाउंट के लिए कॉलम लाइन डालनी पड़ेगी आपको, राइट। चलो ऊपर क्या लिख लोगे, बैलेंस शीट। बैलेंस शीट नहीं है basically, it is an extract of balance sheet. क्या है ये, एक्सट्रैक्ट ऑफ बैलेंस शीट, ठीक है। और ये है आपका नोट नंबर वन। चलो particulars, particulars, note number, amount, amount, ये बन गया मेरा एक फॉर्मेट। मैं इस फॉर्मेट को एक दो जगह और कॉपी कर लेता हूँ क्योंकि मुझे एक और बनानी है, ठीक है। तो वन मोर एडिट। चलिए ये तो बन गया हमारा क्या फॉर्मेट। अब एक्सट्रैक्ट ऑफ बैलेंस शीट बना रहे हैं हम। सबसे पहले बैलेंस शीट में क्या आएगा सर? बैलेंस शीट में सबसे पहले आता है सर इक्विटी एंड लाइबिलिटीज, जो हमारी ब्रॉडर हेडिंग होती है पहली, जिसमें आता है इक्विटी एंड लाइबिलिटीज, ठीक है। अब क्योंकि एक्सट्रैक्ट है तो मैं सेकंड हेडिंग नहीं ले रहा हूं, फर्स्ट हेडिंग नहीं ले रहा हूं, सीधा सेकंड हेडिंग लेता हूं। सेकंड हेडिंग में क्या डालते हो सर आप? सेकंड हेडिंग में हम डालते हैं non current liabilities. Non current liabilities में क्या डालोगे sir? First heading non current liabilities में फर्स्ट हेडिंग हम डालते हैं sir long term borrowings, long term borrowings. और ये लॉन्ग टर्म बोरोइंग का क्या बना दिया मैंने, नोट। तो नोट किसका है ये? Long term borrowing. क्लियर बात? चलो अब तो लॉन्ग टर्म बोरोइंग में मेरे पास क्या है सर जी? मेरे पास है बैंक लोन फ्रॉम, और स्पेसिफिक लिखो इसको जरा, secured loan, secured loan from IDBI bank. कितने रुपए का है सर? रुपीस 3 लाख। अब सर वो वाली बात कहां लिखोगे, बस इसके नीचे लिख देंगे हम, loan is secured by, loan is secured by issue of 9% 4000 debentures, nine thousand, nine percent 4000 debentures of 100 each, 100 each amounting to, amounting to rupees 4 lakh। बस इतनी सी बात हमें लिखनी थी। ये हो गया हमारा डिस्क्लोजर। अब ये बैलेंस शीट में जो अमाउंट जाएगा वो कितना जाएगा लोन का, 3 लाख रुपीस। ये हो गया disclosure under first option. First option में हमने कोई भी जनरल एंट्री पास नहीं की थी। बन गया मेरा डिस्क्लोजर। मूव करें जाए सेकंड ऑप्शन की तरफ। चलो तो सेकंड ऑप्शन में बनाइए sir extract of balance sheet बना लेते हैं। एक्सट्रैक्ट ऑफ बैलेंस शीट है और पहली हेडिंग क्या लिखते हो सर, इक्विटी एंड लाइबिलिटीज। नहीं नहीं प्रॉपर लिखेंगे, स्पीड में करने के चक्कर में ऐसा नहीं करेंगे हम। तो पहली हेडिंग होती है सर आपकी इक्विटी एंड लाइबिलिटीज, जिसमें फर्स्ट हेडिंग आप लिखते हो, इसमें आप फर्स्ट हेडिंग नहीं सेकंड हेडिंग पे आता हूं मैं सीधा, नॉन करंट लाइबिलिटीज, जिसमें हम ए ऑप्शन लिखते हैं long term borrowings, long term borrowing, और लॉन्ग टर्म बोरोइंग क्या बना दोगे आप, नोट। ये नोट बन गया आपका लॉन्ग टर्म बोरोइंग, राइट। चलिए अब यहां पे क्या लिखोगे आप sir, secured loan from, secured loan from IDBI बैंक, कितने रुपए का लिया है लोन? तो सर 3 लाख रुपए का है। नीचे क्या लिखेंगे? डिवेंचर सस्पेंस। अब हमने यहाँ पे डिवेंचर सस्पेंस को भी डेबिट करके रखा है, तो ये डिस्क्लोजर का तरीका है बस, और कुछ नहीं। तो क्या लिखोगे यहाँ पे आप? डिवेंचर सस्पेंस कितने रुपए से सर डिवेंचर सस्पेंस? 4 लाख रुपए से, ठीक है। इसमें से लेस कर दीजिए आप, क्या लेस करने वाले हो? लेस कर दीजिए nine percent, nine percent debenture, nine percent debentures, bracket में लिख देना फोर थाउजेंड इंटू हंड्रेड, तो 4 लाख के आप कर दोगे 9% Debentures, मालूम माइनस तो कुछ नहीं बचेगा यहाँ पे। और ये बैलेंस इधर कितना पहुंच जाएगा? यहाँ भी 3 लाख। डिस्क्लोजर में इंपैक्ट देख सकते हैं आप कि फर्स्ट सिनारियो में कैसे हुआ था, सेकंड में कैसे हुआ था। देखो जरा इसके स्क्रीनशॉट लो पहले। फर्स्ट सिनारियो में डिस्क्लोजर कैसे था, सिर्फ लिख दिया था हमने। सेकंड सिनारियो में क्योंकि हमने एंट्री पास की है तो डिवेंचर सस्पेंस को दिखाया पहले हमने और उसमें से माइनस कर दिया हमने क्या, debentures, 9% debentures, right, done हो जाता है सॉल्व। वेरी गुड, आ जाओ, स्क्रीनशॉट भी ले लिया आपने। Question number 31 is done. Now question number 32। अब जनरल एंट्री भी तो पास करना, तो ये क्वेश्चन हम जनरल एंट्री पास करके सीखेंगे। S Singh limited obtained a loan of rupees 5 lakh from State Bank of India, 5 lakh का है, at the rate 10% per annum interest charge करना है। The company issued seven lakh fifty thousand ten percent debentures of 100 each in favor of State Bank of India as a collateral security. तो 7,50,000 के Debentures इशू कर दिया आपने, ठीक है, as a collateral security. Pass necessary journal entries for the above transactions. When company decided not to record the issue of 10% debentures as a collateral security. तो फर्स्ट केस में तो लिख देना आप, जब वो रिकॉर्ड ही नहीं करना चाहते तो no journal entry would be passed. अच्छा एक मिनट, कोई बात नहीं है, हमें सिर्फ किसकी एंट्री पास नहीं करना, पास नेसेसरी जनरल एंट्री लिखा है ना फॉर अबव ट्रांजैक्शंस, तो लोन लेने की तो होगी ना, ऐसे नहीं देखो गड़बड़ है, लोन लेने की एंट्री तो पास करनी पड़ेगी ना मेरे भाई, इशू की नहीं करेंगे हम, तो लोन लेने की तो कर लें, इशू की नहीं करना, सेकंड सिनारियो में करेंगे ये बात। चलो तो आ जाओ, अब चाहिए हमें क्या, जनरल का फॉर्मेट। क्या चाहिए भाई, जनरल का फॉर्मेट चाहिए। तो ये ले ली ब्लैंक स्लाइड जिस पे बनाता हूं मैं जनरल एंट्री का फॉर्मेट।
जिसमें होता है date, particulars, ledger folio, debit amount, credit amount. ऊपर क्या लिखोगे? Journal entries, journal entries in the books of, in the books of S Singh Limited. ठीक, तो पहले ही एंट्री पास कर लो आप लोन लेने की, 5 लाख का लोन लिया है, एंट्री क्या बनेगा? Bank account debit to loan account. Loan की एंट्री पास कर लेंगे हम, bank account debit to loan account being loan taken from SBI, amount 5 lakh. ठीक, अब चलते हैं हम option number first. Option number first क्या बोलता है? जब वो रिकॉर्ड नहीं करना चाहते। क्या रिकॉर्ड नहीं करना चाहते? ऑप्शन नंबर 1, तो ये तो हमने लोन लेने की कर दी ना, इशू की एंट्री करना है। When company decided not to record the issue of 10% debentures collateral security, अब हमें इसको रिकॉर्ड नहीं करना है, तो इस केस में लिख देना आप no entry pass, no entry required to be pass, no entry required to be pass, और क्लोज कर दो, शुरू होते से खत्म। ऑप्शन नंबर 2 में इशू की एंट्री क्या पास होगी? आ जाओ ऑप्शन नंबर 2, और ये कौन सा था? ऑप्शन नंबर 1। तो ऑप्शन नंबर 2 में एंट्री क्या पास करेंगे? एंट्री पास होगी sir debenture suspense account debit, debenture suspense account debit to कितने परसेंट Debentures हैं सर? 10% Debentures to 10% Debentures, debentures issued as debenture issued as collateral security, right. Amount कितने का है? 7,50,000। चलिए एंट्री पास हो जाती है, क्वेश्चन भी सॉल्व हो जाता है। जनरल एंट्री पूछा था, दोनों ही ऑप्शन में जनरल एंट्री कर दिया। पहली एंट्री दोनों ही केस में होगी, सेकंड वाली एंट्री फर्स्ट केस में नहीं होगी, सेकंड केस में एंट्री पास होने वाली है। डिस्क्लोजर अकॉर्डिंगली हमने देख चुका है कि जब एंट्री पास नहीं करते तो सिर्फ नोट लगा के छोड़ देते हैं, और जब हम एंट्री पास करते हैं तो डिबेंचर सस्पेंस और डिबेंचर अकाउंट को आपस में कैंसिल कर देते हैं। स्क्रीनशॉट लीजिएगा इस क्वेश्चन का भी और सॉल्यूशन का भी। क्वेश्चन कर लिया, अब लीजिए सॉल्यूशन का। आपको मैं बताना चाहता हूं कि मेरे सारे रिकॉर्डेड वीडियोस जो हैं वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्लेलिस्ट के माध्यम से, प्लेलिस्ट की लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, जहां पे जाके आप सारे वीडियोस को चेक कर सकते हैं। ठीक है, Magnet Brains एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो आपको देता है 100% फ्री एजुकेशन। फ्री एजुकेशन के साथ साथ हम आपको प्रोवाइड करते हैं क्वालिटी एजुकेशन। बिल्कुल 100% फ्री एजुकेशन है, क्वालिटी एजुकेशन है। क्या मिलता है सर हमें? आपको मिलता है CBSE English medium, all classes all subjects. इसके अलावा आपको मिलेगा spoken English, CUET, NTSE, olympiad. इसके अलावा आपको मिलता है CBSE Hindi medium, UP board, Bihar board और MP board. All classes all subjects available होती हैं क्वालिटी कंटेंट के साथ। अगर आपको नोट्स डाउनलोड करना है तो चले जाइए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, जहां पे लिंक जो है वो अवेलेबल है और नोट्स को डाउनलोड कर सकते हो, राइट। चलिए, हमसे जुड़ने के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं यूट्यूब, फेसबुक, इंस्टाग्राम, टेलीग्राम और एक्स इस्तेमाल कर सकते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर देना, शेयर कर देना और चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब। मिलते हैं अगले वीडियो में, जब तक रखिए अपना बहुत सारा ख्याल। Thank you so much for watching.